क्लिक अन बेल आइकन तो वाच आर लेटेस्ट वीडियोज लदाक जिले की राजधानी ले से चालिस किलोमेटर दूर हैमस नाम की गाउ में बसी हुई है है हैमस मॉनेस्ट्री बुदः इस लिटता है उन्या सिसन है हुई है G invited अब देमेंटिस व्याचिका क्लचिर लिच्व इजिए छिवीं अजिए लग्रेट कि अनन भाउचिक मॉन आराली की कि उनके सिर्जन से दिष drag I used to have a great devotion towards Buddha, Buddhism. यही सबसे बड़े मकसद होगा, सबसे कामेप जिननगी होगी, अगर आप जीए तो इसमें पली जीए. तो अपने उपर है, जैसे कि हम जब मुनस्ट्री के अंदर आते है, तो कुछ Buddhism के बारे में या कुछ जिसे भी हम Relative Religions को मनते हैं, उसके बारे में अंदर ही अंदर आके कुछ तपासे या Meditations कुछ कारेंगे, तो पांस-दस मिनट के लिए टाम निकारेंगे, तो मान कुछ शान्ती मिलता है. Hemis, जो इस शेत्र के सबसे पुराने मठों में से एक है, हिमाले की घाटियों में इस तरह बनी है, कि जैसे परवतों का ही हिस्सा हो. विष्वास के बजएर हम कोई भी काम को पूर नहीं कर सकते हैं, कहीने कहीं हमारा विष्वास रहता है, और तभी उसको हमारी positive energy उसके तरफ ली जाती है, और विष्वास के तहत ही हम उसको सफल हो पारते हैं. This is how they do it. This is one, two and then two. This is how they kneel down towards one. Three time we do it which is considered as possible. At least three time we do it. So first thing is to keep our mind clear, clear our mind. Second is speech and third is purity of your soul. This is the three time we do it and this is what we learn. Clear. बुद्ध द्वारा सिखाए गए आश्टांग एक मार्क पर चलनी से, कष्टो का निवारन भी संभव है और निर्वान भी. आज हम लोग Hemis देखके आएं और बहुत अच्छा लगा. यहां फ्लैग तो हमको बहुत अच्छा लगा. हम लोगों ने बाई कायर किया था, उस पे भी हम लोगों ने फ्लैग लगवाय था अपना. घर के लिए भी फ्लैग लिए अच्छा लगा यहां. Hemis Monastery वो स्थान है जहां वो अपने गुरु की सीखो पर अमल करके अपने भीतर के बुद्ध को जगाने का प्रयास करते हैं. यह लोग अभी भी बहुत साथगी में हैं, बहुत चीजी हैं इनके बारे में, जो इनुसिंस शायद बहुत जगा पे लूज हो चुकी है, खतम हो चुकी है, वो इन लोगों में अभी भी खायम है. हम बहुत से धम घुमाले के लिए, हम सच्चा धम, मिला इसलिए धम को अपने आगे. जब चाहो, अन हो जाओ. EPIC ON चलाओ. Available across all devices.